गया और महरानियों और रानियों में भगदर मच गई सभी प्रासाद सुंदरियां अपनी जान बचा कर भाग खड़ी हुई चलिए दोस्तों कहानी को आगे बढ़ाते हैं और सुनते हैं कहानी में आगे क्या हुआ सांचान ने जट पड़ अपने कांपते हाँ राजा की कंदे पर रखते हुई कहा राजकुर्ष्ष्ट गपराईये बद मेरा यह दुष्ट शिशे अपनी दिलिस्मी शक्तियों के जरिये यह मालूम करने की कोशिश कर रहा है कि राजकुमारी असली है या नतली यह देखकर कि स्थिती उसके विपृत होती जा रही है प्रितात्मा ने वानर की पकड़ से मुक्त होकर अपने कपड़े फार डाले आभूशन और केश अलंकरन जमीन पर पठक दिये और दोड़ कर शाही उत्यान में स्थानी देवता के मंदिर में जाप हुची वहां से वहे घं के सिर्के आधार ये एक छोटी सी गदा उठा लाए और तेजी से वानर की तरफ लोड़ कर गदा से उस पर पाबड दो उड़वार करने लगी वानर तुरंट उसका मुकाबला करने के लिए तयार हो गया और अपने लोह दंड से उस पर जबाबी प्रहार करने लगा दोनों एक दूसरे पर सोर सोर से ठीकते चिलाते हुए शाही उत्यान में लड़ने लगे दोनों ने आकाश के बीचों बीच पहुच कर लड़ाई ने अर्भुत दिरिस्मी शक्तियों का प्रेयों किया आकाश के बीचों में तोनों के बीच में फैयां कर यूटों होता देखकर नगा किया आओ रूग उखथी जादा डर गए और राट के अधिकारी गड़ तर्के मारे थार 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 हाओ भी लोगे शत्ये नर्माध्या शेगा को सहारा देखी दोनों के लड़ादा थार है जान हस पर भता रहा